तो चलिए एंपे हमारा लंच ओगेर वह हो गئे हैं है मम्या को तிयार वेर करके पाबा को तयार करके कार में बैठा लिए AWR लेके और 60 km कौन आता है सब्जी लेकर और यहां पर देख सकते हैं मिठाय आया था उसको पैक कर रहा है मिठाय को क्योंकि बगल में जो फ्रेंड लोग है उनको देना वो लोग भी लेकर आते हैं इंडिया सथो हमें देते हैं तो भाई उनको भी तो देना चाहिए तेहां पर पैक क फ़र छोड़के इंडियन है लेकिन मेरे सोसाइटी में जो 12 फैमिली का सोसाइटी है उसमें एक भी इंडियन नहीं है समझें तहां पर बस पैकिंग सैकिंग मिठाई का कर रहें उसके बाद देने जाएंगे और अभी इंडियन साब से आये सारा समान वैसा ही रखा उसको ह है और सबको वाश करना है फिर से तीन चार घंटे बैठेंगे फिर उसको कट करना है चलो मम्मी है तो मम्मी बहुत हेल्प कर देगे और यह है ना कि नहीं भी करने का मनने मम्मी को बोलेंगे तो मम्मी आराम से कर लेगे और पता ही आप लोग को हम सबजी ले के आते हैं तो उसको कट करते हैं, स्टोर करते हैं, समझें, तेहां पर बस वही सब काम चल ला है, मिठाई उठाई पैक करके, फिर मिठाई दे के आएंगे, फिर हमें बनाना है डिनर, तो बहुत सारा काम है, और बैग जो है न, उसको भी सोचे है न, साथ आठ बैग है, जो मतलब रात में बैट के आराम से खोलेंगे, सारा बैग तो एक साथ सेयर नहीं कर पाएंगे, बट जितना हो सके, थोड़ा थोड़ा बैग आप लोग के साथ सेयर करेंगे, कि क्या क्या इंडिया से आया है, तो चलिए, बस रिशित कुमार का, रिशित नानी को, रिशित बहुत हो चुका है, और यहां पर सब को देने जाएंगे, एक ही बार पैक कर लिए ने, कि एक ही बार जाके दे आने, तो क्या होता ना, बार बार जाना आना नहीं हो पाता, रिशित तो भाई बहुत हपी है, नानी क्याने से चलिए, फिर मिलते हैं आप से नई सोट में, तब तक क बार बार